नमस्कार, Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल भारतीय न्यायपालिका में व्याप्त चुनौतियों के संदर्भ में है। इसके साथ ही न्यायपालिका के संदर्भ में कहे जाने वाले न्यायिक सक्रियता शब्द के विभिन्न पक्षों को भी इस आर्टिकल में शामिल किया गया है। ये ऑडियो आर्टिकल समान अध्ययन प्रश्न पत्र दो के राज व्यवस्था खंड से जुड़ा है। तो आइए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। भारतीय न्यायपालिका की समस्या। साल 1973 में अमेरिका में एक रो बनाम वेड मामला आया था। इस मामले में अमेरिकी Supreme Court ने फैसला सुनाते हुए महिलाओं के गर्भपात के अधिकार की संविधान द्वारा दिए गए एक मौलिक अधिकार के रूप में व्याख्या की थी। लेकिन बीते जून 2022 में कोर्ट ने एक फैसले में अपने इस ऐतिहासिक फैसले को पलट दिया। माना जा रहा है इस फैसले के अमेरिकी समाज और राज व्यवस्था पर दूरगामी प्रभाव होंगे। गौरतलब है कि अमेरिकी न्यायपालिका विश्व की सर्वाधिक शक्तिशाली न्यायपालिकाओं में से एक मानी जाती है। अमेरिकी Supreme Court व वहां के राज्य सुप्रीम कोर्ट्स ने अनेक महत्वपूर्ण निर्णयों के माध्यम से समाज व राष्ट्र को दिशा देने में उल्लेखनीय भूमिका निभाई है। इसके लिए उन्होंने यथोचित विधि प्रक्रिया को तर्काधार बनाया है। ऐसे में यदि अमेरिकी न्यायपालिका एक प्रमुख न्यायिक निर्णय के ऊपर विधायिका द्वारा बनाई गई विधि को प्राथमिकता देने की बात कहती है तो इससे न्यायिक सक्रियता के बहस में एक नया सिरा जुड़ जाता है। भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था में अनेक तत्व अमेरिकी संविधान से प्रेरित हैं। भारतीय न्यायपालिका की कार्यप्रणाली पर भी अमेरिकी कार्यप्रणाली का व्यापक प्रभाव है। न्यायिक सक्रियता की यही बहस वर्तमान में भारत में एक अलग मोड़ पर है। एक ओर जहां सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और अन्य वरिष्ठ सदस्य भारतीय समाज व राजनीतिक व्यवस्था में न्यायपालिका की ज्यादा बहुमुखी भागीदारी की वकालत कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर संसद व सरकार के कुछ हलकों से न्यायपालिका में पारदर्शिता लाने की बात कही जा रही है। इस संदर्भ में Rajya Sabha के नवनियुक्त सभापति का उल्लेख महत्वपूर्ण हो जाता है, जिन्होंने सदन में अपने पहले भाषण में न्यायपालिका में नियुक्तियों से जुड़ी समस्याओं पर चर्चा की। साथ ही सर्वोच्च न्यायालय द्वारा असंवैधानिक घोषित किए गए राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग का भी जिक्र किया। इस आयोग को निन्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2014 के द्वारा लाया गया था। तो ऐसे में आज के आर्टिकल में हम भारत में न्यायपालिका की स्थिति पर विचार करते हुए न्यायिक सुधारों की आवश्यकता व संभावित न्यायिक सुधारों की चर्चा करेंगे। साथ ही इसके अन्य पहलुओं की भी चर्चा करेंगे।
तो आइए सबसे पहले न्यायिक सक्रियता के बारे में जान लेते हैं। दरअसल न्यायपालिका की भूमिका केवल कानूनों की व्याख्या तक सीमित हो या उसे राष्ट्र व समाज के प्रगति में बढ़ चढ़कर अपना योगदान देने का अवसर दिया जाए, यह सवाल हमेशा से ही लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के लिए एक पहेली रहा है। और अगर न्यायपालिका की भूमिका महज कानूनों की व्याख्या से आगे निकल जाती है तो इसे न्यायिक सक्रियता की संज्ञा दी जाती है। न्यायिक सक्रियता नागरिकों के अधिकारों की रक्षा में न्यायपालिका की सक्रिय भूमिका को दर्शाती है। इसकी शुरुआत सबसे पहले संयुक्त राज्य अमेरिका से मानी जाती है। भारत में सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों को किसी भी कानून की संवैधानिकता की जांच करने की शक्ति प्राप्त है और यदि कोई कानून संविधान के प्रावधानों के साथ असंगत पाया जाता है तो उसे न्यायालय द्वारा असंवैधानिक घोषित किया जा सकता है। न्यायिक सक्रियता के पक्षकारों का ये मत है कि न्यायपालिका की बढ़ती भूमिका को समझने के लिए उन कारणों को जानना आवश्यक है जिनकी वजह से न्यायपालिका सक्रिय भूमिका निभा रही है। दरअसल सरकार के अन्य अंगों जैसे कार्यपालिका, विधायिका में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार, संसद का अपने विधायी कर्तव्यों से अनभिज्ञ होना, लोकतंत्र के सिद्धांतों का लगातार क्षरण होना इत्यादि ऐसे कारण हैं जिनके चलते न्यायपालिका को अपने पारंपरिक दायरे से बाहर आकर न्यायिक सक्रियता दिखानी पड़ी। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में एक मामला विशाखा बनाम राजस्थान राज्य आया था। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने कुछ दिशा निर्देश निर्धारित किए थे। न्यायालय ने कहा था कि इनका सभी कार्यस्थलों में पालन किया जाना चाहिए ताकि महिलाओं के साथ उचित व्यवहार सुनिश्चित किया जा सके। इसमें आगे कहा कि इन दिशा निर्देशों को एक कानून के रूप में माना जाना चाहिए जब तक कि संसद लैंगिक समानता को लागू करने के लिए कानून नहीं बनाती है। हालांकि न्यायिक सक्रियता जब सक्रियता की सीमा से आगे बढ़कर अति सक्रियता या अतिरेक के चरण में पहुंच जाती है, तब यह शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत के लिए खतरा बन जाती है। ऐसी स्थिति में यह संविधान की भावना को कमजोर करती है। इसके अलावा कुछ परिदृश्यों जैसे पर्यावरण, नैतिक, राजनीतिक मामलों में विशेष ज्ञान की आवश्यकता होती है। इन मामलों में न्यायपालिका के पास हमेशा ज्ञान हो जरूरी नहीं। ऐसे में अगर इन क्षेत्रों में कोई अनुभव न होने पर भी वह निर्णय देती है तो यह निर्णय न केवल विशेषज्ञता के अभाव में कमजोर होगा बल्कि देश के लिए भी हानिकारक साबित हो सकता है।
सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि न्यायिक अति सक्रियता जनता द्वारा चुनी गई सरकार के प्रति न्यायपालिका की अवहेलना की अभिव्यक्ति का कारण बन सकती है। यह लोकतांत्रिक संस्था में जनता के विश्वास को कम कर सकती है। इसलिए न्यायालयों का यह दायित्व है कि वे अपने अधिकार क्षेत्र में रहें और शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत को बनाए रखें। न्याय प्रक्रिया में वास्तविक सुधारों के लिए न्यायपालिका को आत्मावलोकन करते हुए अपनी सक्रियता की सीमाओं पर भी विचार करना चाहिए। इसके बाद आइए अब समझते हैं कि भारतीय न्यायपालिका के समक्ष क्या चुनौतियाँ हैं। दरअसल एक पारंपरिक धारणा है कि विलंबित न्याय न्याय न मिलने के बराबर है। यह धारणा ज्यादातर मौकों पर भारतीय न्यायपालिका के लिए सबसे बड़ी चुनौती बन जाती है। एनजेडीजी यानी राष्ट्रीय न्यायिक डाटा ग्रिड के मुताबिक वर्तमान में भारत के जिला एवं तालुका न्यायालयों में करीब चार करोड़ से ज्यादा मामले लंबित हैं। वहीं दिसंबर 2022 तक उच्च न्यायालयों में लंबित मामलों की संख्या उनसठ लाख से ज्यादा थी। ऐसी स्थिति में न्याय पाने के लिए आमजन को सालों तक संघर्ष करना पड़ता है। यही वजह है कि न्यायपालिका में व्यापक सुधारों की मांग आए दिन उठती रहती है। विशेषज्ञों के मुताबिक मामलों के निपटान में देरी होने का सबसे बड़ा कारण भारतीय न्यायपालिका के हर स्तर पर भारी संख्या में रिक्तियों का होना है। संघीय विधि और न्याय मंत्रालय द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक नवंबर 2022 तक सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों के चौंतीस स्वीकृत पदों में से छह व सभी उच्च न्यायालयों में कुल स्वीकृत 1108 पदों में से 335 पद खाली हैं। गौरतलब है कि भारतीय न्यायपालिका एकीकृत संरचना पर आधारित है। इसके अंतर्गत किसी न्यायालय द्वारा दिए गए किसी भी निर्णय की समीक्षा हेतु सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर की जा सकती है। साथ ही सर्वोच्च न्यायालय के संदर्भ में उसी के द्वारा दिए गए निर्णय पर समीक्षा याचिका भी दायर की जा सकती है। इसलिए सर्वोच्च न्यायपालिका में इतनी बड़ी संख्या में पदों के खाली होने के कारण अंतिम रूप से न्याय मिल पाने में देरी होती है। इसके अलावा प्रतिनिधित्व की समानता भारतीय न्यायपालिका के समक्ष मौजूद एक बड़ी चुनौती है। सर्वोच्च न्यायालय में वर्तमान में कार्यरत 28 न्यायाधीशों में से केवल दो महिलाएँ हैं। अन्य कारणों के साथ यह बात इसलिए भी चिंताजनक है कि देश के सर्वोच्च न्यायालय में देश की आधी आबादी का प्रतिनिधित्व महज सात प्रतिशत है। इस मामले में उच्च न्यायालयों में भी कमोबेश ऐसी ही स्थिति है। जनसंख्या के इतने बड़े वर्ग का न्याय करने की प्रक्रिया से दूर होने से न्यायिक निर्णय देने में एक संतुलित दृष्टि का अभाव हमेशा बना रहता है। इस अभाव की कोटि का अंदाजा तब तक लगा पाना मुश्किल है जब तक प्रतिनिधित्व के स्तर पर लैंगिक संतुलन सुनिश्चित न हो जाए। हालाँकि लैंगिक असंतुलन प्रतिनिधित्व की समस्या का केवल एक पक्ष है।
सर्वोच्च न्यायपालिका में अल्पसंख्यकों, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों, सर्वोच्च न्यायपालिका में अल्पसंख्यकों, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों, दिव्यांगों व अन्य वंचित वर्गों के प्रतिनिधित्व की स्थिति भी बेहद खराब है। न्यायपालिका में प्रतिनिधित्व की अनादर्श स्थिति के कारण सर्वोच्च न्यायपालिका में नियुक्ति की प्रक्रिया पर भी ध्यान जाता है। दरअसल सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति कॉलेजियम व्यवस्था द्वारा की जाती है। इसका विकास Supreme Court के निर्णयों के माध्यम से हुआ है। इस कॉलेजियम के सदस्य न्यायाधीश ही होते हैं, इसलिए न्यायाधीशों द्वारा ही न्यायाधीशों की नियुक्ति होने से इस प्रक्रिया में अपारदर्शिता और मनमानेपन की समस्या देखी जाती है। इसके अलावा कॉलेजियम पर भाई भतीजावाद और बढ़ावा देने व पक्षपाती होने के आरोप लगते हैं। कॉलेजियम किसी भी प्रशासनिक निकाय के प्रति जवाबदेह नहीं है। यह स्थिति सही उम्मीदवार की अनदेखी करते हुए गलत उम्मीदवार के चयन का कारण बन सकती है। इसके अतिरिक्त मेट्रो शहरों व राज्य के राजधानियों को छोड़ दिया जाए तो देश के अधिकांश अधीनस्थ न्यायालय मूलभूत अवसंरचना की कमी से ग्रसित हैं। साथ ही न्यायिक प्रक्रिया का जटिल व खर्चीला होना निर्धन तथा वंचितों को न्याय से दूर ले जाता है। तो ऐसे में सवाल उठता है कि इस मामले में आगे की राह क्या हो सकती है। न्यायपालिका व न्यायिक व्यवस्था में सुधारों की आवश्यकता से इनकार नहीं किया जा सकता। इसे अतीत में अनेक बार रेखांकित भी किया गया है। प्रश्न यह उठता है कि सुधारों की यह राय न्यायपालिका के भीतर से ही निकलेगी या संसद और कार्यपालिका के हस्तक्षेप से न्यायिक व्यवस्था दुरुस्त और समयबद्ध होगी। इसका उत्तर शासन के तीनों अंगों की संतुलित व सहयोगी भूमिका में छिपा है। आदर्श रूप से होना यह चाहिए कि नियुक्ति प्रक्रिया में तेजी लाने व देश की जनसंख्या के अनुरूप न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने जैसे कार्य निर्वाचित प्रतिनिधियों द्वारा किए जाएं। त्वरित न्याय की राह में न्यायपालिका के भीतर की बाधाएं न्यायपालिका द्वारा ही हटाई जाएं। एक अन्य महत्वपूर्ण तत्व जो निर्विवाद रूप से भारत को एक बेहतर न्यायिक प्रणाली विकसित करने में सहायता कर सकता है, वह एक अखिल भारतीय न्यायिक सेवा की स्थापना करना है। इसमें नियुक्ति प्रक्रिया में तेजी और पारदर्शिता द्वारा सुनिश्चित करने में सहायता मिलेगी। हालांकि न्यायिक नियुक्तियों से जुड़ी सभी जटिलताएं केवल न्यायपालिका या कार्यपालिका के प्रयासों से दूर नहीं होंगी, बल्कि इसके लिए इन दोनों को विधायिका के साथ मिलकर संतुलित समाधान की राह खोजनी होगी। आइए अब अभ्यास प्रश्न देखते हैं। भारत में न्यायपालिका के समक्ष मौजूद वर्तमान चुनौतियों का विश्लेषण करते हुए संभावित न्यायिक सुधारों का उल्लेख कीजिए।